हेलो फ्रेंड्स, आज हम इस प्यारे से bag को बनाएंगे। इसे बनाने का तरीका थोड़ा सा अलग है, लेकिन बहुत ज़्यादा आसान है। आधा मीटर कपड़े से मैंने इसे बनाया है। ये पूरी तरह से खुल जाता है, तो इसमें आप ज़्यादा सामान रख सकते हैं और अच्छी तरह से रख सकते हैं। bag की ऊंचाई ग्यारह इंच है और चौड़ाई इसकी दस इंच है। साइड इसके साढ़े पाँच इंच चौड़े हैं और इसका बॉटम भी साढ़े पाँच इंच का है। दो पीस मैंने लिए हैं, नीचे लाइनिंग का रख, कपड़ा रखा है, बीच में चावल की बोरी रखकर इसे मैंने चारों साइड से स्टिच कर दिया है। आप चाहे तो इसमें फोम का भी यूज़ कर सकते हैं। ऐसे दो पीस मैंने बना लिए हैं। इसकी चौड़ाई सत्रह इंच है और इसकी ऊंचाई पंद्रह इंच है, फिफ्टीन इंच इसकी ऊंचाई है। तो इसमें हमें पहले साइड से तीन इंच पर निशान लगाना है। थ्री इंच पर इस तरह से मार्किंग करेंगे, नीचे भी मार्किंग कर लेंगे और इसे एक लाइन ड्रॉ कर लेंगे या फिर इस तरह से फोल्ड कर लेंगे। दूसरे साइड भी हमें इसी तरीके से तीन इंच पर निशान लगाकर इस तरह से फोल्ड कर कर लेना है। अब इसे भी फोल्ड कर लेंगे इसी लाइन के ऊपर और किनारे किनारे हमें इसके ऊपर सिलाई लगानी है। तो चलिए देखते हैं किस तरह से इसे स्टिच करना है। तो बिल्कुल थोड़ी सी सिलाई हमें लगानी है। इंच टिप में जो पॉइंट्स बने होते हैं उसमें से एक पॉइंट के बराबर ही हमें सिलाई चलानी है। तो ऐसे दोनों पीस में हमें करना है। तो इससे क्या होगा कि बैक के साइड बहुत अच्छे से बन जाएंगे। तो देखिए मैंने सिलाई कर ली है। अब bag के लिए हमें हैंडल बनाना है। हैंडल बनाने के लिए कपड़ा मैंने लिया है, उसकी लंबाई सत्रह इंच है और चौड़ाई चार इंच है। बुकरम के दो पीस मैंने इस तरह से कट किए हैं। अब इसे यहाँ रखकर दोनों किनारे से फोल्ड करके सिलाई लगा लेंगे। इसे ऊपर से भी थोड़ा सा फोल्ड कर लेंगे। उसके बाद इस तरह से बुकरम या चावल की बोरी का एक पीस कट करके इसे इस तरह से रखकर फोल्ड करके सिलाई लगाएंगे। तो देखिए दोनों हैंडल बन गए हैं। अब इसे हमें bag में लगाना है। तो सबसे पहले सेंटर मार्क कर लेंगे, इस तरह से फोल्ड करके बीच में निशान लगा लेंगे। अब सेंटर से हमें दोनों साइड 2.5 इंच पर निशान लगाना है। यहाँ पर ढाई इंच का निशान लगाएंगे और दूसरे साइड भी ढाई इंच पर निशान लगाकर इसी के ऊपर बेल्ट को हमें रखकर सिलाई करना है। ढाई इंच वाले निशान से हमें दो इंच नीचे तक एक लाइन ड्रॉ कर लेनी है दोनों साइड, और इसी के ऊपर बेल्ट को हम रखकर सिलाई करेंगे। तो इस तरह से रखेंगे और इसको स्क्वायर में हमें सिलना है।
यहाँ पर अच्छी तरह से दो तीन बार सिलाई लगा लेंगे। तो ये देखिए मैंने दोनों साइड हैंडल की सिलाई लगा ली है। अब इसमें हमें ज़िप लगाना है। ज़िप को एक साइड से लॉक करेंगे तो इसके लिए दो कपड़े के छोटे छोटे पीस हमें लेने हैं। एक को नीचे रखेंगे और एक को ज़िप के ऊपर रखेंगे। इस तरह से रखकर सिलाई लगा लेंगे। अब दोनों कपड़ों को तीनों साइड से फोल्ड करके इसके में हमें किनारे किनारे सिलाई लगा लेनी है इस तरह से। अब यहाँ से इसे चारों साइड में सिलाई लगा लेंगे तो ये ज़िप लॉक हो जाएगी एक साइड से। तो ये देखिए यहाँ से हमने सिलाई लगा ली। अब जो ज़िप के ऊपर का भाग है वहाँ से थोड़ा सा इसे इस तरह से फोल्ड करके इसे यहाँ पर दो तीन बार स्टिच कर लेंगे। आप चाहे तो इसे हाथ से सुई धागे से भी सिलाई कर सकते हैं। तो दोनों को हमें इसी तरह से स्टिच कर लेना है। तो ये ज़िप हमारा रेडी हो गया। अब देखिए इसे कहाँ लगाना है। जो साइड हमने तीन तीन इंच करके फोल्ड करके बनाए थे उसके बीच में ही इसे हमें रखकर सिलाई करना है। ज़िप को कपड़े के ऊपर उल्टा करके रखेंगे और यहाँ से लेकर यहाँ तक सिलाई लगाएंगे। देखिए साइड वाला हिस्सा है जो हमने फोल्ड करके स्टिच किया था, वहाँ पे ज़िप को नहीं सिलना है, बस उसके अंदर तक ही हमें सिलना है। जिस कपड़े का हमने अंदर अस्तर लगाया है उसी कपड़े का एक पीस मैंने लिया है, लगभग डेढ़ इंच चौड़ा है। इसे यहाँ से लेकर इस तरह रखते हुए हमें सिलना है। तो ज़िप की जहाँ तक हमने सिलाई की थी वहीं तक इस बार भी ज़िप को सिलेंगे। जो एक्स्ट्रा ज़िप है उसे इस तरह से साइड कर लेंगे। इसे एक किनारे से लेकर दूसरे साइड तक हमें सिलना है। अब इस कपड़े को पलट कर पीछे ले जाएंगे इस तरह से और किनारे किनारे इसके ऊपर हम सिलाई लगाएंगे तो टॉप स्टिच भी लग जाएगी। ये देखिए जिप को इस तरह से सामने आगे कर लेंगे और इसमें किनारे किनारे सिलाई लगा लेंगे।
इसे पीछे की तरफ से खींच कर रखना है। अब पीछे वाले कपड़े को इस तरह से पलट कर इसके ऊपर भी सिलाई लगा लेंगे। आप चाहे तो हाथ से तुरपाई भी कर सकते हैं। तो बस इसके ऊपर हमें सिलाई लगा लेनी है। तो ये एक पीस हमारा रेडी हो गया। अब दूसरा भी हम इसी तरीके से बनाएंगे। इसको मिलाकर रखेंगे। कपड़े की जो साइड हमने स्टिच की थी उससे बिल्कुल इसे मिलाकर रखना है और इस तरह से पलट कर जिप को ऊपर रखेंगे और सिलाई लगा लेंगे। सिलाई लगाने के बाद कपड़े की स्ट्रिप को लेकर हमें इस तरह से रखकर स्टिच करना है। स्टिच करने के बाद फिर इसे इस तरह से दबाकर टॉप स्टिच लगाएंगे और उसके बाद इसे फोल्ड करके स्टिच कर लेंगे। तो जैसे हमने पहले वाले पीस में किया था, इसमें भी इसी तरीके से करना है। अब इसका हम कॉर्नर कट करेंगे। तो यहाँ पर तीन इंच पर निशान लगा रही हूँ मैं। तीन इंच पर हमने साइड बनाई थी, तो बस साइड तक ही हमें इस तरह से ऊपर से लाइन ड्रॉ करके इसे कट कर लेना है। अब इसकी cutting कर लेंगे। इसी तरह से चारों कॉर्नर की हम cutting करेंगे। cutting हो गई है। अब इसे हम इस तरह से एक पीस के ऊपर दूसरा रखेंगे और तीन साइड से इसकी सिलाई लगा लेंगे। सिलाई करते समय मैंने इसके ऊपर कपड़े की पाइपिंग भी लगा ली है। अब जो बॉक्स हमने cutting किया था उसके दोनों साइड को मिलाकर सिलाई कर लेंगे और इसके ऊपर भी कपड़े की पाइपिंग लगा लेंगे, जिससे bag अंदर से भी अच्छा दिखेगा। तो देखिए सिलाई हो गई है और हमारा bag बनकर तैयार है। इसे खोल कर देखते हैं कि bag कैसा बना है। ये देखिए हमारा bag तैयार है। वाइड ओपन bag है, पूरी तरह से खुल जाता है, तो इसमें आप सामान ढेर सारा रख सकते हैं और अच्छी तरह से रख सकते हैं। साइड को इस तरह से फोल्ड कर लेंगे। तो देखिए हमारा बहुत ही सुंदर सा ये bag बनकर तैयार हो गया है। वीडियो कैसा लगा कमेंट करके बताइएगा। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद।